So hey everybody, welcome to my channel Tech DIGVIJAY. I am your host and दोस्त DIGVIJAY. So guys, अगर आप video editing सीखना चाहते हैं, चाहे आप कंटेंट क्रिएटर हो, चाहे आप अपने पर्सनल यूज के लिए सीखना चाहते हैं, या फिर आपने कोई वीडियो को शूट किया हो, आपको अच्छे से उसको एडिट करना है, सजाना वजाना है और दोस्तों को दिखाना है, और आपको video editing के नाम पे कुछ नहीं पता, सो ये वीडियो को देखते रहिए, क्योंकि मैं इस वीडियो को गारंटी देता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद ये तो है कि आप एक अच्छी लेवल की video editing करना सीख जाएंगे। सो बेसिकली मैं दो सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करता हूँ अपने video editing के लिए, और जो भी मैं वीडियो आप यूट्यूब में अपलोड करता हूँ वो सारे मैं अपने मोबाइल से ही एडिट करता हूँ। तो जो दो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ करता हूँ, पहला है पावर डायरेक्टर, दूसरा है काइनमास्टर या फिर किनेमास्टर, जो भी प्रोनाउंस करते हो, सॉरी प्रोनाउंसिएशन में न जाना। सो पर करेंटली मैं अपने एक ही सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहा हूँ जो कि है काइनमास्टर, और बेसिकली मैं प्रेजेंट टाइम में उसी से अपने सारे वीडियोस को एडिट कर रहा हूँ। सो, आज के इस tutorial में हम लोग देखेंगे कि काइनमास्टर के हर एक पॉइंट यानी हर एक फीचर को कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं अपने video editing में, और अपने वीडियो को बहुत ज़्यादा ऑसम दिखा सकते हैं। सो, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने ज़्यादा क्रिएटिव हैं। हर एक पॉइंट को मैं बता दूंगा, ये आपके क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने वीडियो को कितना अच्छा बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और गाइस मैं बता देता हूँ कि अगर आपको ये tutorial जरा सा ही पसंद आएगा ना तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक। तो चलिए आते हैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन में।
तो मोबाइल की स्क्रीन में आने के बाद काइनमास्टर को डाउनलोड करने के बाद आपको कर देना उसको ओपन। ओपन करने के बाद कुछ आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा, जो भी परमिशंस मांगे उसको आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, स्लाइड करके आपको स्टार्ट में क्लिक कर देना है। स्टार्ट में क्लिक करने के बाद ये थोड़ा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद ये आपका कुछ ऐसा इंटरफेस दिख जाएगा। तो मैंने कुछ पुराने वीडियोस को एडिट किया तो वही मतलब कि बैकअप में दिखा रहा है। तो आपको प्लस के आइकन में क्लिक करना है और आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो हम लोग वीडियो एडिट करने वाले हैं यूट्यूब के लिए, अगर आपको और किसी के लिए करना है तो कर सकते हैं। तो आप इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, तो जो भी आपका वीडियो उसमें आपको कर देना है सिंपली टैप। टैप करने के बाद सिंपली देखेंगे तो नीचे आपका वीडियो जो होगा वो इंपोर्ट हो जाएगा। तो इंपोर्ट करना वीडियोज़ को बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो हम लोगों ने अपना वीडियो इंपोर्ट कर लिया है, लेकिन क्या इसके अलावा भी हम लोग क्या आगे वीडियो इंपोर्ट कर सकते हैं? तो येस, आप आगे भी इसके कुछ क्लिप्स को ऐड कर सकते हैं। तो मैं दिखाता हूँ कि आप कैसे आगे कुछ क्लिप्स को कैसे ऐड करते हैं। तो जिस भी वीडियो के आगे आपको क्लिप को ऐड करना है तो उस वीडियो के आ जाना है आपको सीधे सिंपली लास्ट में। लास्ट में आने के बाद आपको जो ऊपर मीडिया बटन दिख रही है ना, मीडिया करना है टैप, और जो भी आपका सेकंड वीडियो है आपको उसमें क्लिक कर देना है टैप। टैप करने के बाद देखेंगे कि आप उसी के आगे जो होगा, जो भी आप अगला वीडियो इंपोर्ट करना चाहेंगे वह ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो चुका है। अब आप चाहते हैं कि कोई ट्रांजिशन ऐड करना, मतलब कि कुछ दिखे ना कि आपका वीडियो कटा है, तो आप प्लस के आइकन में क्लिक करिए, बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। आप कोई भी ऑप्शन को क्लिक करिए, ट्रांजिशन अभी आपको समझ आ जाएगा क्या होता है ट्रांजिशन।
तो आप जैसे मैंने ये वाले ऑप्शन को जूम आउट को क्लिक किया है और इसमें टाइमिंग भी आप सेट कर सकते हैं। तो जैसे आप प्ले करूँगा तो आप देखेंगे कि ट्रांजिशन की हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं। As you can see guys कि ट्रांजिशन की हेल्प से हम लोग ये दिखा सकते हैं कि हम लोग का वीडियो कहीं आपको अलग फीलिंग नहीं है कि वीडियो कहीं से कटा हुआ है। सो ट्रांजिशन की हेल्प यही करते हैं, एक वीडियो से दूसरे वीडियो में शिफ्ट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा आसानी मिलती है। जैसे इसको देख लीजिए, ये बहुत ज़्यादा कूल लगता है मुझको देखने में। सो तो ट्रांजिशन आप ऐसे इस्तेमाल से कर सकते हैं कि आपको एक क्लिप से दूसरे क्लिप में शिफ्ट करना है, वो भी बिना ऑडियंस को कुछ मतलब कि ज़्यादा महसूस करा कि आपने कुछ गड़बड़ कर दी है, सो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको आप क्लिप को डिलीट करना है तो जिस भी क्लिप को आपको डिलीट करना है आपको सिंपली टैप करना है और लेफ्ट साइड में डिलीट का ऑप्शन दिख रहा होगा तो आपको इसमें क्लिक कर देना और आपकी जो क्लिप होगी वो डिलीट हो जाएगी। अगर आपको अपने वीडियो की वॉल्यूम को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करना है तो सिंपली वीडियो को टैप करिए, स्पीकर का ऑप्शन दिखा उसमें टैप करिए और ऊपर नीचे कर करके आप अपने वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं या फिर घटा सकते हैं। घटा जो भी एडजस्टमेंट करना हो उसको करने के बाद टिक में क्लिक कर दीजिए और आपका वॉल्यूम वैसे ही सेट हो जाएगा। अब अगला पॉइंट निकल के आता है कि आप अपने वीडियोस को ट्रिम या फिर एडिट या फिर काट कैसे सकते हैं। तो सिंपली जहाँ से भी आपको कट करना है वहाँ पर आकर के वीडियो को टैप करना है। टैप करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। अगर आपको चाहिए कि आपके जहाँ से आपको ट्रिम करना है वहाँ से लेफ्ट वाला पोर्शन कट जाए तो सबसे ऊपर ट्रिम टू लेफ्ट अहेड में क्लिक कर देना और आप देखेंगे कि आपका लेफ्ट पोर्शन जो है वो कट चुका है। अगर अब आपको चाहिए कि आपको पुराना वापस लाना है तो वो जो अंडो रीडो बटन है यहाँ पर मैंने अभी टैप किया उससे आप आगे या पीछे जा सकते हैं अपने स्टेप्स में। और अगर आपको चाहिए कि इसके राइट वाला कट जाए तो आपको राइट वाला नीचे राइट वाले में क्लिक कर देना तो आपका राइट वाला पोर्शन कट जाएगा। फिर से हम लोग इसमें वापस लाते हैं। अगर अब आपको चाहिए कि ये बीच में मतलब कि दो अलग अलग पोर्शन में कट जाए, मतलब कि जो वीडियो जो है वो दो अलग अलग पोर्शन में हो जाए, जैसे कि ऐसे, तो स्प्लिट में आपको क्लिक करते हैं तो आपका जो वीडियो होगा वो बीच में से दो अलग अलग पोर्शन में स्प्लिट हो जाएगा। अब आपको देखिए देख सकते हैं कि मैंने दो वीडियो इस सिंगल वीडियो को आपको दो वीडियोस में स्प्लिट कर दिया है। अगर आपको चाहिए कि एक पर्टिकुलर मतलब कि एक क्लिप आ गई है और उसको आपको बहुत लंबे समय तक खींचना है, तो यानी कि उसको एक एज अ फ्रेम बना के या फिर इमेज को बना करके उसको लंबे तक चलाते रहना। तो जैसे देख सकते हैं मैंने एक पर्टिकुलर फ्रेम को बहुत लंबे समय तक के लिए खींच दिया है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आपको कोई पर्टिकुलर ऑप्शन में हाईलाइट करना है या फिर कोई ऑप्शन को दिखाना है कि लंबे समय तक, तो आप दिखा सकते हैं। स्पीड भी आप अपने वीडियोस की कंट्रोल कर सकते हैं, two X, three X, four X, five X, six X, यहाँ तक कि एट एक्स तक की भी आपको स्पीड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, ये उनके लिए है यूज़फुल है जो कि एक गेमिंग वीडियोस बनाते हैं। तो बहुत जल्दी जल्दी कुछ स्टेप्स को दिखाना है कि मतलब कि कुछ चीज़ों को स्किप करना है तो आप एट एक्स वाली स्पीड का यूज़ कर सकते हैं।
स्पीड बूस्टर में आप ऑडियो को भी म्यूट कर सकते हैं, जैसे कि आप आएंगे स्पीड में तो म्यूट ऑडियो का ऑप्शन दिख रहा है, आप उसमें टैप कर दीजिए तो आपके जो वीडियो का ऑडियो वो हमेशा के लिए समाप्त यानी कि म्यूट हो जाएगा। अब अगला ऑप्शन आता है क्लिप ग्राफिक, यानी कि जो भी आपकी क्लिप चल रही है उसमें एक कुछ ग्राफिकल या फिर कुछ ऐसे जैसे कि एरोप्लेन जा रहा है, ऐसे आपको एसेंट चाहिए, सो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और कुछ क्लिप्स ग्राफिक में आप कुछ भी मैसेज देना चाहते हैं, जैसे कि इसमें देख लीजिए ये जो एक ट्रेन आ रही है, मैं इसे कुछ मैसेज डाल दिया जैसे हेलो, तो हेलो डाल दिया। अब आप देखेंगे कि राइट साइड से जो एक ट्रेन आ रही है उस ट्रेन में हेलो लिखा होगा। सो एक कुछ अलग तरह का मतलब कि एक अलग सी वाइब देता है और एक अच्छी फीलिंग लाता है, मतलब कि एक अलग ही इंप्रेशन डालता है। जैसे देख सकते हैं एक जो ट्रेन है वो साइड से जा रही है, उसमें हेलो लिखा हुआ है, तो कुछ अच्छा ही इम्पैक्ट डालता है अपने वीडियो से। तो आप क्लिप ग्राफिक्स का भी यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियोस में, अलग-अलग आपको क्लिप्स ट्राई करनी होगी अपने वीडियोस के लिए। तो मुझे अभी कोई क्लिप नहीं चाहिए, सो मैं इसको नन में क्लिक करके हटा दूंगा। अब अगला ऑप्शन आता है, अगर आपको अपने वीडियोस को रोटेट करना है तो रोटेट एंड मिररिंग में आपको क्लिक कर देना है और आपको अलग-अलग ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आपको अब वीडियो को रोटेट करना है तो आप इन ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं, और इमेजेस को या फिर वीडियोस को मिरर करना है तो आप ऊपर वाले ऑप्शंस का यूज़ कर सकते हैं। सो अब आते हैं फ़िल्टर्स में। तो फ़िल्टर्स बहुत सारे, जैसे इमेजेस से फ़िल्टर्स मिलते हैं, इस तरह हम लोग को वीडियोस में हम लोग फ़िल्टर लगा सकते हैं। तो आप अलग-अलग फ़िल्टर्स ट्राई करते रहिएगा जो कि आपकी वीडियोस को सूटेबल हो। मैं ये बताता हूँ कि अगर आप फेस कैम यूज़ करते हैं और अगर आपको प्रॉब्लम होती है, आपका डार्क लाइट है, तो आप फ़िल्टर एक बार ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, कुछ ना कुछ आपको तो ज़रूर हेल्प मिलने वाली है। सो फ़िल्टर्स के बारे में भी मैंने आपको बता दिया है। तो मैं कोई फ़िल्टर नहीं चाहता, इस टाइम मैं इसको नन में क्लिक करके देता हूँ। अगर आप मैनुअली अपने चीज़ों को कंट्रोल करना, जैसे ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट को कंट्रोल करना चाहते हैं, तो ये एडजस्टमेंट में ये आपको फीचर देता है कि आप अपने जो कंट्रोल, कंट्रास्ट और ब्राइटनेस वगैरह को कंट्रोल करके अपने वीडियोस को अपने अकॉर्डिंग मतलब कि एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये भी एक अच्छा फीचर है। अगला ऑप्शन हमारा वॉल्यूम से ही रिलेटेड है, जो कि है वॉल्यूम एनवलप। इसको यूज़ करके आप गाइस अपने ऑडियो को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। और इसका मतलब कि बहुत इंपॉर्टेंट यूज़ तब आता है कि आप एक पर्टिकुलर पॉइंट पे अपने वॉइस को बहुत ज़्यादा मैक्सिमम कर सकते हैं। जैसे कि आप उसमें टैप करके एक पॉइंट बनाए, पॉइंट करने के बाद एक कोई पर्टिकुलर पॉइंट आपको वॉल्यूम को डिक्रीज़ करना है तो ऐसे डिक्रीज़ कर दीजिए, और अगले ही पॉइंट हम लोग को इंक्रीज़ करना तो आप ऐसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो वॉल्यूम जो होगी आपकी फ्लक्चुएट होगी। आप देखते हैं कुछ वीडियोज़ में अचानक से वॉल्यूम बढ़ गई फिर घट गई, तो ऐसे ही आप यूज़ करके अपने ऑडियो को इंक्रीज़ या फिर एडिट कर सकते हैं। रिवर्ब में क्या है कि गैस आपको एक होता है ना ये गूंजने वाली आवाज़, अगर आपने वीडियो से आपको गूंजने वाली आवाज़ लानी है तो आप इन ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं और अपने वॉल्यूम को बहुत ज़्यादा ऑप्शन दिखा सकते हैं। वॉइस चेंज है, अगर आपको नहीं चाहिए कि भाई आप बंदे आपकी ओरिजिनल वॉइस सुने तो आप वॉइस चेंज कर सकते हैं।
विगनेट में आपको देख सकते हैं कि साइड के बॉर्डर जो हैं ब्लैक हो जाएंगे और मेन फोकस आपका सेंटर में हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका जो वीडियो का वॉल्यूम है या फिर जो ऑडियो हो वो सीधे नीचे आ जाए और आप वीडियो से कुछ भी खुराफात करें लेकिन ऑडियो कुछ भी गड़बड़ ना, तो आप ऑडियो को अपने एक्सट्रैक्ट भी कर सकते हैं और वीडियो से कुछ भी खुराफात करेंगे तो आपके ऑडियो में तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किसी पर्टिकुलर वीडियो में जूम कैसे कर सकते हैं। तो आप सिंपली मैं एक छोटी सी क्लिप ले लेता हूँ काट करके और इसी में देख रहे हैं तो मिडिल को जो ऑप्शन दिख रहा है आपको उसमें टैप करना है तो आपको दो ऑप्शन हो जाएंगे, स्टार्टिंग पोजीशन और एंडिंग पोजीशन। तो एंडिंग पोजीशन में चाहता हूँ कि ये इतना ज़्यादा जूम हो जाए तो आपको ऐसे करके क्लिक कर देना। अब आप देखें कि कैसे ये वर्क करेगा। तो आप देख सकते हैं कि वीडियो ऑटोमेटिकली उस पॉइंट तक जूम हो रहा है और वापस अपनी नॉर्मल पोजीशन में आ रहा है। अब कुछ और सकता है ना, तो आपको चाहना है कि आप उसी पॉइंट से फिर जूम होकर वो जूम आउट होगा, तो फिर से आप एक क्लिप को कट कर लीजिए, सॉरी क्लिप को उसी तरह स्प्लिट कर दीजिए। स्प्लिट करने के बाद आपको फिर से वही मिडिल ऑप्शन में आ जाना है। मिडिल ऑप्शन में आने के बाद आपको अब देखिए स्टार्टिंग पोजीशन हम लोग की ये थी। अब इस चाहते हैं कि स्टार्टिंग पोजीशन ये हो और नॉर्मल पोजीशन जूम आउट वाली हो, तो आपको ऐसे क्लिक कर देना है और आप देख सकते हैं कि अब अपनी क्लिप जो है बहुत ज़्यादा ऑसम और देखने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार दिख रही है। सो आप ऐसे ही जूम ऑप्शन का यूज़ करके अपनी वीडियोस को बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव दिखा सकते हैं और आप चाहें तो कुछ ट्रांजिशन इफेक्ट्स को भी यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस देख सकते हैं कि इन फीचर्स का यूज़ करना कितना ज़्यादा ईजी है। तो गाइस अगर आप अभी तक वीडियो में बने हुए हैं, अगर आपको वीडियो कुछ ज़्यादा हेल्पफुल लग रहा है तो यार वीडियो कभी कर क्या रहे हो यार, लाइक करो। लाइक करने के बाद अब आपको करना क्या है कि हम लोग आते हैं अपने अगले टूल में। अगला टूल हम लोग को निकल के आता है कि भाई अगर आपको वॉइस ओवर करना है, मतलब कि आपका ऑडियो तो चल रहा है, मतलब वीडियो तो चल रहा है, लेकिन उसके ऊपर से आपको अलग से अपनी वॉइस डालनी है, तो जो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिख रहा है ना, उस रिकॉर्डिंग के ऑप्शन को सिंपली आपको करना है टैप। तो चलिए कर देते हैं उसको हम लोग टैप। जैसे आप टैप करेंगे तो आपको कुछ ना कुछ परमिशंस मांगे तो परमिशन को आपको कर देना है अलाउ। अलाउ करने के बाद आप देख सकते हैं कि जैसे आपको अपनी वॉइस ओवरिंग को स्टार्ट करना हो तो सिंपली स्टार्ट पर क्लिक करिए और बोलना चालू करिए और नीचे देखिए आपकी रिकॉर्डिंग चालू हो गई। अब आपको जहाँ भी स्टॉप करना है तो स्टॉप कर दीजिए। देख सकते हैं कि एक ऑडियो की क्लिप अब आपके नीचे आ चुकी है। तो इसी ऑडियो को आप चाहें तो एडिटिंग भी कर सकते हैं, वॉल्यूम बढ़ाना घटाना, वॉल्यूम बढ़ा घटा सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि जहाँ से भी आपने बोलना चालू किया तो उसके ऊपर वीडियो के ऊपर से आपकी अलग से एक वॉइस आने लगेगी। सो वॉइस ओवर के लिए बहुत अच्छा यूज़फुल फीचर है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको अब इस वॉइस को भी आप एडिट कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, तो मैं फिर से कुछ बकबक बकबक कर देता हूँ और फिर देखते हैं। तो इस तरह अब आपको इसमें ही बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। वॉल्यूम को बढ़ाना घटाना तो आप वॉल्यूम को बढ़ा घटा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन निकल के आता है कि आपको अपने ये जो कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, आप इनको ट्राई करिए। बेस को बढ़ाना है, बेस को घटाना है, ट्रेबल को बढ़ाना है, ट्रेबल को घटाना है, तो आप इनको ऑप्शन को ट्राई कर सकते हैं जो आपके ऑडियो के ऊपर सूट करे। वही वॉल्यूम एनवेलप जैसे आप वीडियो में कर सकते हैं वैसे आप इसमें भी कर सकते हैं, बढ़ा घटा सकते हैं एक पर्टिकुलर पॉइंट में। तो ये भी एक बहुत हेल्पफुल फीचर है। सो हम आ जाते हैं अपने कुछ आगे फीचर्स में, जैसे कि आप देख सकते हैं कि आप इसमें जो वॉल्यूम है आप उसको रिवर्ब में भी लगा सकते हैं। रिवर्ब में आप अलग अलग ऑप्शंस को ट्राई कर लीजिए जो आपकी वॉइस के ऊपर शूट करता हो। इसके अलावा आप क्लिप मतलब कि एक पर्टिकुलर में वॉल्यूम्स को आपको कट भी कर सकते हैं। रिव्यू करना हो कि आपको कैसा देख मतलब साउंड कर रहा है तो आप रिव्यू में क्लिक करिए तो आपका जो ऑडियो है वो चलने लगेगा और आप हिल सुन सकते हैं कि आपको कैसा साउंड कर रहा है। लूप में ये लगातार गोल गोल घूमता रहेगा कि आप बार बार सुन सकते हैं। लूप टू एंड, ये अलग अलग ऑप्शंस आप इसको ट्राई करिए, जो भी आपको सूटेबल लगे आप उसको एक बार ट्राई कर सकते हैं। आप मतलब कि जैसे आप ऑडियो वीडियो की क्लिप्स को काटते हैं वैसे ही आप इसमें भी ऑडियो की क्लिप्स को काट सकते हैं। सो ये डकिंग भी एक फीचर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे स्प्लिट का ऑप्शन आ गया, split trim to left, trim to right, ये सारे ऑप्शन जैसे जो भी ऑप्शंस आपको वीडियो में मिलते हैं वही सारे ऑप्शंस आपको ऑडियो में भी मिलते हैं। सो इन सब चीज़ों का यूज़ करके अगर आपको कुछ भी गलती हुई तो आपको पूरा वीडियो डिलीट मारने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली उस पोर्शन को कट करके दोबारा उसमें बोल सकते हैं। सो आई थिंक ये एक बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल फीचर जो भी वॉइस ओवरिंग करता है, जैसे कि इस टाइम प्रेजेंट में मैं खुद कर रहा हूँ और मैं बहुत ज़्यादा गलतियाँ कर रहा हूँ। गाइस बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है यार, सब्सक्राइब करो यार चैनल को यार। अगर आपको अलग से कुछ सॉन्ग्स एडिट कर ऐड करना हो तो म्यूज़िक में जा सकते हैं। म्यूज़िक जाने के बाद कोई भी गाने क्लिक करके आप सुन सकते हैं। सुनने के बाद उसको टैप में यानी प्लस में ऑप्शन में क्लिक करके आप सिंपली उस म्यूज़िक को इंपोर्ट कर दीजिए, तो वीडियो चलता रहेगा, आपका अलग से म्यूज़िक भी इंपोर्ट हो गया। कितना अच्छा ऑप्शन है। अब मैं चाहता हूँ कि भाई जो म्यूज़िक हमारा सही जगह नहीं है तो सिंपली मैं ये जो म्यूज़िक की फ़ाइल बहुत ज़्यादा बड़ी है तो पहले मैं इसको काट देता हूँ। तो काटने के बाद आपको सिंपली अगर आपको अब करना है कि आपको शिफ्ट करना है इस ऑडियो को, तो सिंपली करना क्या है कि जिस भी क्लिप को, चाहे वो वीडियो हो चाहे वो ऑडियो हो, सिंपली उसके ऊपर थोड़ा टैप किए रहिए थोड़ी देर तक। जैसे ही आपको थोड़ा वाइब्रेशन या फिर कुछ भी थोड़ी देर टैप करने के बाद इधर उधर अगर आप स्लाइड करेंगे तो अब आपका वीडियो जो होगा वो शिफ्ट होना चालू हो जाएगा या फिर ऑडियो जो होगा वो शिफ्ट होना चालू हो जाएगा। अगर अब आपको कुछ टेक्स्ट को ऐड करना है तो टेक्स्ट लेयर का ऑप्शन जाकर टेक्स्ट में क्लिक करेंगे तो आपका, जैसे मैं हेलो को ऐड करना चाहता हूँ तो किसी भी वीडियो के बीच में अगर आपको कुछ भी टेक्स्ट को इंपोर्ट करना हो तो आप जाकर के उसमें इंपोर्ट करिए। उस ऑप्शन को जो ए ए दिख रहा है उसमें जाकर के आप अपने फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, कलर को भी चेंज कर सकते हैं। इसमें भी आपको वही सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, ट्रिम करने का, स्प्लिट करने का, सारे ऑप्शंस आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। अब आपको जानना है कि आपको कैसे इसको एक्सटेंड करना, बार बार लिखना नहीं है तो साइड में पूंछ पकड़िए और पूंछ पकड़ के घसीटते चले जाइए, जैसे अब मैं कर रहा हूँ, उसे करके आप अपने टेक्स्ट को बहुत लंबे समय तक घसीट सकते हैं। अब आपको जानना है कि आपका जो एनिमेशन वो कैसे आए, तो आने के लिए भी एनिमेशन इन करिए तो फेड होके आएगा। जैसे देख सकते हैं कि धुंधला धुंधला करके सीधे एकदम उसकी ऑप्टिसिटी बढ़ रही है।
अब आपको जानना है कि जब तक ये टेक्स्ट रहे उस कुछ ना कुछ हाईलाइट होता रहे तो आप ओवरले एनिमेशन में जा करके ब्लिंक का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, अलग अलग ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। और आपको जानना है कि आपका जो एनिमेशन जो है वो धीरे से मतलब कि एक अचानक से ना गायब हो, कुछ जैसे कुछ इफेक्ट डालते हुए वो गायब हो, तो एनिमेशन आउट का यूज़ करके आप यूज़ कर सकते हैं कि आपका एनिमेशन कैसे जाएगा। सो इन तीनों को ऑप्शन को यूज़ करने के बाद आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा क्रिएटिव दिख रहा है। हेलो कितनी तेज़ ब्लिंक हो रहा है, तो लोगों को एक अलग से अट्रैक्शन आता है उस बंदे या फिर उस पर्टिकुलर टेक्स्ट के ऊपर। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने वीडियोस में कुछ भी टेक्स्ट ऐड करने के बाद। अब आप चाहते हैं कि उसकी जो ओपेसिटी है वो घट जाए, मतलब ओपेसिटी मतलब कि विजिबिलिटी वो कितना ज़्यादा विजिबल हो, धुंधला दिखाई दे, बिल्कुल ना दिखाई दे, तो वो सारी चीज़ों को आप यूज़ कर सकते हैं। तो ओपेसिटी जैसे देख सकते हैं, घटाने बढ़ाने से वो थोड़ा कम दिख रहा है, ज़्यादा दिख रहा है। दूसरी चीज़ रोटेट कर सकते हैं आप इसको, तो मुझे नहीं लगता कि रोटेट करने कोई ऑप्शन मतलब कि कोई मोड है, लेकिन अगर आप चाहें तो आप रोटेट भी कर सकते हैं। ब्लेंडिंग में क्या है कि आपको अलग अलग ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। जैसे देख सकते हैं कि आप इन ऑप्शन को चूज़ करके आप देख सकते हैं कि आपके टेक्स्ट के ऊपर कौन सा मस्त लग रहा है। मस्त लगने के बाद आप अपनी ओपेसिटी को इसमें भी घटा बढ़ा सकते हैं। नीचे आएंगे तो आपको टेक्स्ट का ऑप्शन दिख जाएगा कि आपको टेक्स्ट को अलाइन कैसे करना है, बिल्कुल मिडिल रो में रखना है कि आपको एक साइड से चलना है, तो आप इन ऑप्शन को चूज़ कर लीजिए। आउटलाइन जैसे आप देख सकते हैं कि अब आपको चाहिए कि आपका हेलो जो है कुछ भरा भरा दिखे, तो आप आउटलाइन को यूज़ कर सकते आप उसकी विड्थ को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। शैडो कि आपके जो हेलो है या फिर कोई भी हो उसकी शैडो को आप ऐसा दिखाना चाहते हैं, डिस्टेंस से आप उसकी शैडो को दूर कर सकते हैं और पास भी कर सकते हैं, और ऊपर वाले ऑप्शन से आप अपने शैडो की कलर भी चूज़ कर सकते हैं। ग्लो में आपको जो एक ग्लो दिख जाएगा, तो ग्लो को ऐड करने के लिए कोई कलर यूज़ कर लीजिए, जैसे मैं ग्रीन यूज़ करके स्प्रेड कितना ज़्यादा फैलाना चाहते हैं इस ग्लो को, तो आप इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। बैकग्राउंड जैसे आप चाहते हैं कि बिल्कुल ब्लैक हो जाए एक अलग, या फिर लंबी पट्टी पड़ जाए, तो ये भी ऑप्शन आपके लिए एक बहुत ही गजब का, और इस पट्टी के भी कलर आप चूज़ कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि टेक्स्ट में आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली है, तो आप इसको दोबारा एडिट करना चाहते हो वो कीबोर्ड के ऑप्शन में क्लिक करके आप दोबारा इस टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं। सो I hope आपको टेक्स्ट को कैसे एडिट करना है, कैसे इंपोर्ट करना है, कैसे क्या करना है, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब अगला ऑप्शन आता है हमारा hand write hand writing sorry hand writing. आपको पेन को क्लिक करके जैसे देख सकते हैं कुछ भी ऐसे चलाना हो, बच्चों जैसे ड्राइंग करनी हो तो आप ऐसे करके उसको यूज़ कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपकी जो हैंड राइटिंग है वो ऐसे चल रही है। तो आप ये भी ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। इसमें वही सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको वीडियोस में देखने को मिलते हैं, स्प्लिट ट्रिम्स वगैरह वगैरह।
अब आता है स्टिकर्स। अगर आपको अपने वीडियो से कुछ भी स्टिकर्स को यूज़ करना हो तो स्टिकर भी आप इंपोर्ट कर सकते हैं। बहुत सारे स्टिकर्स हम लोग को देखने को मिल जाए, जैसे हम लोग को ये एलियन वाला स्टिकर हम लोगों ने इंपोर्ट कर दिया है। तो अपने वीडियोस के बीच कभी भी स्टिकर्स को इंपोर्ट कर सकते हैं इस ऑप्शन के थ्रू। और इसमें वही सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको बाकी में देखने को मिलते हैं। दूसरा हम लोग का एफ एक्स। एफ एक्स बेसिकली अगर आपको देखेंगे तो प्री में आपको सिर्फ दो ही चीज़ मिलते हैं, ब्लर के। ब्लर के भी दो ऑप्शंस हैं। एक तो जैसे देख सकते हैं कि अब मुझे ये झरने को नहीं दिखाना और ब्लर करना है, तो एक ये वाला ऑप्शन यूज़ किया मैंने और प्ले करेंगे तो इससे आप ब्लर का भी इफेक्ट यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं जैसे कि आप कुछ वीडियोस दिखाते हैं, आप कोई पर्टिकुलर चीज़ को नहीं दिखाना चाहते तो आप ब्लर का ऑप्शन का यूज़ करके उस चीज़ को हटा सकते हैं और इसको भी आप एक्सटेंड कर सकते हैं जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ आपको। अपना अगला आता है मीडिया। अब लेयर में आपको कुछ भी मीडिया को इंपोर्ट करना है, इमेज, वीडियोस, तो जैसे मैं इस वीडियो को इंपोर्ट करने वाला हूँ, ये ग्रीन स्क्रीन है। तो ग्रीन स्क्रीन क्या होता है एक्चुअली कि जो बैकग्राउंड होता है वो एक ही कलर का होता है, तो उस एक कलर वाले बैकग्राउंड को आपको हटा सकते हैं। तो जैसे कि मैं इस वीडियो को थोड़ा ट्रिम करता हूँ और जैसे कि यार सब्सक्राइब करो, लाइक करो, ये सारा अगर आपको इंपोर्ट करना है अपने वीडियोस में तो कोई आप ग्रीन स्क्रीन को मतलब ग्रीन स्क्रीन की क्लिप को डाउनलोड करिए, लेयर में इंपोर्ट करिए। लेयर में इंपोर्ट करने के बाद सिंपली करना क्या है कि क्रोमा की ऑप्शन है, अभी मैं दिखाऊंगा कि उसको कैसे यूज़ करना है। पहले मैं एक पर्टिकुलर क्लिप को काट लेता हूँ। तो क्रोमा की ऑप्शन को यूज़ करने के बाद आप ये जो हरा हरा जो बैकग्राउंड देखने को मिल, मिल रहा है वो आप सब कुछ हटा सकते हैं। जैसे कि ये यहाँ से अपनी क्लिप को कट कर लेता हूँ और सीधे इसको सिंपली थोड़ी देर टैप करने के बाद इसको ड्रैग करके सीधे सबसे आगे ले आता हूँ। अब आपको सिंपली करना क्या है कि अगर आपको बैकग्राउंड को हटाना है, इसमें ये भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं कि आप अपनी स्क्रीन को कैसे स्प्लिट करना चाहते हैं। बाकी वही सारे ऑप्शन हैं जो आपको हर एक वीडियो क्लिप में देखने को मिलते हैं। मेन की है कि आप लेयर में किसी भी चीज़ का एक क्रोमा की आपको एडिशनल मिल जाता है। जैसे कि मैं ये ब्लिंक वाला ऑप्शन देख सकते हैं कि ग्रीन ग्रीन जो है बार बार ब्लिंक हो रहा है। तो क्रोमा की को कैसे यूज़ करें, क्रोमा की को यूज़ करने से पहले मैं बता देता हूँ कि आप इस वीडियो को क्रॉप भी कर सकते हैं। और वीडियो क्रॉप कैसे करना है, सिंपली आपको करना क्या है कि क्रॉप के ऑप्शन में क्लिक करना है। जिस भी शेप में क्लिप वो मतलब कि क्रॉप करना है उस पर कर सकते हैं, या फिर बगल में जो बार्स दिख रहे हैं आप इनको भी एडजस्ट करके टैप कर दीजिए और आपका वीडियो जो होगा वहाँ से पर्टिकुलरली क्रॉप हो जाएगा और टैप कर दीजिए। देख सकते हैं कि कितना बड़ा वीडियो अब कितना छोटा हो चुका है, क्रॉप हो चुका है। तो इन ऑप्शन का यूज़ करके आप क्रॉप सीख सकते हैं, सीख कह सकते हैं, आप कर सकते हैं। और अब आपको बैकग्राउंड को हटाना है तो सिंपली आना है आपको क्रोमा की में। क्रोमा की में आने के बाद कहाँ गई क्रोमा की, हाँ क्रोमा की में आने के बाद आपको सिंपली कर देना इनेबल। इनेबल करने के बाद जैसे आप इधर थोड़ा बहुत नीचे ऊपर एडजस्टमेंट करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो ग्रीन ग्रीन है वो सब कुछ प्रॉपरली हट चुका है। और गाइस अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को दबा दीजिए और वीडियो कर दीजिएगा लाइक अगर आपको अभी तक वीडियो में मज़ा आ रहा है। सो आप ऐसे क्रोमा की को यूज़ करके आप नए नए क्लिप्स को यूज़ करके जैसे सब्सक्राइब बटन वगैरह वगैरह अभी कुछ भी ग्रीन स्क्रीन की क्लिप्स को इंपोर्ट कर सकते हो, अपने वीडियो को बहुत ज़्यादा ऑसम दिखा सकते हैं।
अब बात आती है कि जैसे आपको जो मेन वीडियो मेन वीडियो के आगे अगर आपने कोई वीडियो को इंपोर्ट करना है और आपका जो सीक्वेंस है थोड़ा गड़बड़ हो चुका है तो आप टेंशन न लीजिए, आपको डिलीट नहीं मारने की ज़रूरत है। आप आगे जो वीडियो है उसको इंपोर्ट कर लिए हैं। इंपोर्ट करने के बाद उसको सिंपली टैप किए रहिए और साइड मतलब कि साइड में आप स्लाइड कर देंगे तो वीडियो जो है वो अपने आप राइट में शिफ्ट होता रहेगा। और आपको तब तक स्लाइड किए रहना, जैसे मैं कर रहा हूँ आपको तब तक स्लाइड किए रहना जब तक वो राइट में दिखाने लगा। जैसे अब ये राइट लेफ्ट में दिखाने लगा है तो जो मेरा मेन वीडियो था वो वाटर वाला वो राइट में शिफ्ट हो चुका है और मेरा ग्रीन स्क्रीन वाला अब लेफ्ट में आ चुका है। सो, आप देख सकते हैं कि आप ऐसे सिंपली वीडियो को ड्रैग करके उनकी पोजीशनिंग को भी चेंज कर सकते हैं। अगर आपको कोई लाइव इमेज डालनी video editing के टाइम में जो बीच सेंटर में जो रेड रेड या फिर पिंक पिंक ऑप्शन दिख रहा है आपको सिंपली कैप उसमें टैप करना है। टैप करने के बाद आपको दे दो ऑप्शन मिल जाएंगे, एक कैमरा का एक दूसरा वीडियो रिकॉर्डिंग का। तो आप उन दोनों को यूज़ करके अभी मैं नहीं दिखाऊंगा क्योंकि भैया मैं मतलब कि उस कंडीशन में नहीं कि अपनी क्लिप इसमें शो करूं। सो आप इन ऑप्शन का यूज़ करके लाइव वीडियो रिकॉर्डिंग मतलब video editing के टाइम में ही कोई मज़ेदार चीज़ दिखे तो उसको क्लिप करके अपने वीडियो में इंपोर्ट कर सकते हैं। शॉप के ऑप्शन में आएंगे ही जैसे आप तो बहुत सारे इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। तो आप यहाँ से कुछ फ्री के इफेक्ट्स हैं, कुछ पेड इफेक्ट्स हैं, तो आप उनका यूज़ करके डाउनलोड करिए। डाउनलोड करने के बाद उनको यूज़ करके अपनी वीडियोस को और भी ज़्यादा ऑप्शन दिखा सकते हैं। जैसे कि आप इसमें जा कर के देख सकते हैं, प्ले कर सकते हैं कि ये कैसा दिखेगा। अगर आपको पसंद है उसको डाउनलोड करिए और अपने में इंपोर्ट करके यूज़ करिए। अगर आपको अपने कोई पर्टिकुलर मोमेंट को कैप्चर करना है तो आपको सिंपली जो स्क्रीन का ऑप्शन दिख रहा है उसे टैप करना है, उसे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। जैसे कुछ लोग होते हैं जो पर्टिकुलर थंबनेल को सेव करते हैं, तो कैप्चर एंड सेव में जैसे ही आप टैप करेंगे तो एक इमेज जो होगी आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। यही फ्रेम जो है आपको गैलरी में सेव हो जाएगा जा करके। तो आप जैसे कोई क्लिप गेमिंग वीडियोस बना रहे हो, कोई मतलब कि गजब का मूवमेंट है और आप उस टाइम स्क्रीनशॉट नहीं ले पाए, तो आप यहाँ से जा करके एक उस फ्रेम को कैप्चर करके अपने थंबनेल के लिए एडिट कर सकते हैं। अब गाइस हम लोग जान चुके हैं सारे ऑप्शंस के कैसे हम लोग को वीडियो एडिट करना है और वीडियो हम लोगों ने कर ली है एडिट। अब उसको करना है एक्सपोर्ट। जो एक्सपोर्ट करने के लिए जो सबसे राइट में राइट टॉप कॉर्नर में दिख रहा है उस बटन में करना है क्लिक। जो भी जिस भी रेजोल्यूशन ऑप्शन में चाहिए आपको उसमें सेलेक्ट करके एक्सपोर्ट के बटन में दबा देना है। एक्सपोर्ट दबाने के बाद स्किप करिए और आपकी वीडियो की जो एक्सपोर्टिंग है वो चालू हो जाएगी।
तो गाइस यही थे सारे ऑप्शंस जो कि आप यूज़ करके अपने वीडियो को बहुत ही ज़्यादा ऑसम दिखा सकते हैं। मैंने सारे फीचर्स को इसमें प्रॉपरली एक्सप्लेन कर दिया है और I hope आपको क्लियर होगा। कुछ भी ऑप्शन क्लियर नहीं है, कमेंट सेक्शन दिया हुआ है, वहाँ पर जाओ या पूछो, मैं डेफिनेटली आपका रिप्लाई करने वाला हूँ। और अगर आपको इस सेशन में मज़ा आया तो यार कर दो वीडियो को लाइक, मोटिवेशन फील होता है यार ऐसे ही ऑप्शन कंटेंट बनाने के लिए। और आपको फ्यूचर में भी अनबॉक्सिंग से रिलेटेड, पीसी रिलेटेड कंटेंट या फिर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ भी कंटेंट आपको चाहिए तो यार चैनल करो सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल में हम लोग ऐसे ही ऑसम तगड़ी चीज़ें लाते रहते हैं। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।